क्योंकि किसी भी दृष्टिकोण से seema haider भारत के लिए ठीक नहीं है। आ, Sachin को यदि नहीं रहना है भारत में तो साला तुम जाओ पाकिस्तान में रहना, सब जाएगा इसके फेड़ा में, सब जेल जाएगा, उसका परिवार, Sachin का सारा परिवार इसके फेड़ा में जेल जाएगा यदि इसे ये नहीं जाया जाने दिया ना। कुछ नहीं है, प्रेम पुरुम कुछ नहीं है, ये जालसाज है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Saugandh TV में आपके साथ शिवम चौबे। जिस तरीके से seema haider भारत की सरजमी पर है और अब कहीं ना कहीं उसकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, बेल की अवधि समाप्त होने वाली है, पर इस बीच बचने के लिए कहीं ना कहीं वो हथकंडे अपना रही है। जिस तरीके से पिछले बार बच्चों की दुहाई देकर बेल मिली थी, कहीं ना कहीं उसी तरीके से अभी एक दावा कर रही है कि कहीं ना कहीं मैं प्रेग्नेंट हूँ। अब क्या लगता है कितनी सच्चाई है सर? आप तो जानते हैं सजन जी, आप वरिष्ठ संपादक हैं, आप इस मुद्दे पर पूरी जानकारी रखते हैं, किस तरीके से देख रहे हैं? जब वो पिछले बार बेल मिली थी तो बच्चों का हवाला दिया था कि बच्चे अकेले रहेंगे कैसे, अब दोबारा बेल की अवधि खत्म हो गई तो कह रही है मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ, इसलिए शायद बेल से बचने के लिए एक पैतरा अपना रही है। तो क्या लगता है सच में प्रेग्नेंट है या बचने का कोई तरीका नया है?
देखिए, बेल उल इसको मिलने वाला नहीं है। अब यहाँ से भारत से seema haider को भागना ही पड़ेगा, वो किसी कीमत पर उसको जाना ही चाहिए। और झूठ मूठ का जो ये नखरा कर रही है यहाँ, जी ये हो गया जी ये प्रेग्नेंट हो गया तो यहाँ हो गया हो गया, तुम जाओ अपना देश में, जाओ अपना देश, सीधा सीधी उसका पति भी तो आने वाला है, आ, आ ही नहीं रहा है, पता नहीं अभी तक आना चाहिए, उसको ले जाना चाहिए। ऐसे समस्या को जो है ना कहीं दूसरे देश से भारत में भेजना, ये सुरक्षा के दृष्टिकोण से कहीं भी ठीक नहीं लग रहा है। और सरकार को भी और ख़ास करके मैं, मैं, न्याय प्रणाली से मैं निहार गुहार लगाना चाहूँगा जो इस तरह के मामले को वो अविलंब जो है ना छुटकारा दे और हमारे देश से ऐसे ऐसे समस्या को जो है ना तुरंत निजात देना चाहिए। क्योंकि किसी भी दृष्टिकोण से seema haider भारत के लिए ठीक नहीं है। आ, हमें तो लगता है जो कोई जासूसी के भेद में वह पाकिस्तान से भेजा गया है, चूँकि इसका भाई भी सेना में है, बहुत तरह की बात होती है और लगातार जो है ऐसा बात करना seema haider के लिए जो है ना ठीक नहीं होगा। अब इसको किसी भी हालत में भारत से विदा लेना ही पड़ेगा, इसे जाना ही पड़ेगा, इसे कोई रोकने वाला नहीं है, चाहे वो एपी सिंह हो, चाहे उसका वकील हो, या चाहे कोई हो, आके दादा दूदी कर ले, लेकिन कुछ बात नहीं चलेगी। seema haider को भारत से किसी भी तरह से जाना ही पड़ेगा।
अच्छा, क्या लगता है वो कह रही थी मीडिया कर्मियों को बुलाऊंगी गोद भराई में, क्या सच में कुछ ऐसा है? Sachin से लोग उम्मीद नहीं रख रहे? वैसे लोग कह रहे हैं Sachin से तो ना हो पाएगा, पर आपको क्या लगता है?
देखिए, ये सब बात तो चैनल पर नहीं होनी चाहिए, नहीं समझे। वो क्या होने, होना है या नहीं होना है वो तो अपना खुद जाने। आ, Sachin को यदि नहीं रहना है भारत में तो साला तुम जाओ पाकिस्तान में रहना, लेकिन seema haider को भारत में किसी भी तरह से रहने नहीं दिया जाएगा। ये तो भारत के लोग बोल चुका है और कई बार बोल चुका है। इसके लिए न्याय प्रणाली को भी और सरकार को भी सुसिद्ध तरह से इसे सशक्त करके सीधा सीधी यहाँ से रफा दफा करना चाहिए। इस पर अब कोई रोक नहीं होना चाहिए, जो आए बाएं का कोई हिसाब नहीं होना चाहिए। seema haider को तुरंत भारत सरकार निर्देश दे जो यहाँ से चला जाए, चूँकि ये अति अम्भा कर दिया है और बहुत विस्तार कर रहा है, लगातार लोगों को जो है ना ये दिग्भ्रमित कर रहा है। और कहीं ना कहीं कोई घटना यदि बड़ी घट जाती है तो बहुत फेरा में हमारा देश पड़ेगा। इसलिए मैं निवेदन करूंगा, कोर्ट से भी आग्रह करूंगा, जो ऐसे लोगों को यहाँ से भगाना बड़ा ज़रूरी है, इसलिए इसका बेल उल देना नहीं है, इसे जो है ना सीधा सीधी पाकिस्तान भेज देना है। अपना जाए, अपना यहाँ जाए, अपना अपना काम करे, भारत के लोगों को बकस के चले। ये यहाँ नहीं चलने वाला है, किसी भी तरह से नहीं चलने वाला है, इसे जाना ही पड़ेगा।
अच्छा, आखिरी में ये पूछना चाहूँगा, अगर आप बता रहे सीमा चली जाएगी, उसका पति आएगा, बच्चे भी ले जाएगा, जेल जाएगी या पाकिस्तान जाएगी, तो जो हमारे भारत में बैठा हुआ है, उसको बसा के बैठा हुआ है, उसके पिता और उसका क्या करना चाहिए फिर, उनको भी तो कुछ बताइए।
सब जाएगा, इसके फेड़ा में सब जेल जाएगा, उसका परिवार, Sachin का सारा परिवार इसके फेड़ा में जेल जाएगा। यदि इसे ये नहीं जाया जाने दिया ना तो ऐसा प्रेम के जाल में ये कोई आतंकवादी को फंसा के लाता है और भारत में असुरक्षा की भावना देखा जा रहा है इसके चलते, इसलिए इसको जाना ही पड़ेगा, और नहीं तो Sachin का पूरा परिवार जेल में रहेगा। ये आप नोट कर लीजिए।
क्या लगता है वास्तव में प्रेम है या कुछ और है? क्योंकि कहीं ना कहीं देख के लगता नहीं कि प्रेम हो सकता है।
देखिए, कुछ नहीं है, प्रेम प्रूम कुछ नहीं है, ये जालसाज है। और जाहिर सी बात है जो ये कोई घोर साजिश के तहत भारत में इस तरह से जकड़ा हुआ है, जो कोई न कोई ये काम करता है और लगता है जो कहीं कोई बड़ी घटना हो जाएगा तो बड़ा दिक्कत होगा। इसीलिए मैं सरकार से बार बार न्याय कर रहा हूँ, गुहार कर रहा हूँ, जो seema haider को भारत से जल्दी से जल्दी विदा किया जाए, नहीं तो ये बड़ा आ, कोई चीज़ को अति आ, कोई घटना न कर दे, इसलिए बड़ा समायोजन के तरह से मैं कह रहा हूँ।
अच्छा, आप बता रहे हैं कि वो खतरा हो सकती है, लोग भी जानते हैं, कहीं ना कहीं जनता भी इस बात से वास्तविकता रखती है कि कहीं ना कहीं कोई खतरे की घंटी बज सकती है, पर जो उसको बसा के रखा है हिंदुस्तान में, क्या इतना नासमझ है, इतना बेवकूफ़ है कि उससे नहीं समझ में आ रहा कि pakistani को बसाना कितना घातक हो सकता है?
देख लीजिए, बेवकूफ़ तो है ही ना, बेवकूफ़ तो है, इसलिए जब बेवकूफ़ नहीं है तो वैसे आदमी चाहे देश में इसको कोई नहीं मिला, हमारे देश में इतना सारा है वो कोई नहीं मिला, ये इसको पाकिस्ताने में मिला कोई, वो, वो भी चार बच्चे पांच बच्चे की माँ मिला इसे, तो ये तो बेवकूफ़ है ही। ये सारे लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है Sachin का परिवार, और इसे भी लगता है अब जेल जाना पड़ेगा। ये दोषी है, इसलिए दोषी है तो इसे जाना ही पड़ेगा। कोर्ट भी इसे कोई न कोई तरीका से इसका जो है ना समायोजन करेगा और इसे कानून के तहत, कानून के दायरे में इसे भीतर करेगा, सारे परिवार को भीतर करेगा। लास्ट उपाय यही होगा और seema haider को अतिशीघ्र विदा किया जाएगा भारत से। ये आप देख लीजिएगा, बहुत जल्दी होगा।
तो जिस तरीके से देखा वरिष्ठ संपादक सज्जन झा जी बोल रहे थे कि seema haider को जल्द से जल्द भारत से विदा किया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से ये जाल बुनकर आई है, कहीं ना कहीं उस जाल में Sachin मीणा भी फंसा है और तमाम देश के लोग भी फंसते चले जा रहे हैं। अब जितनी जल्दी उसका पति आएगा, बच्चे की कस्टडी लेगा, बच्चे लेकर जाएगा और ये भी कानूनी हथकंडे में पकड़ी जाएगी और कहीं ना कहीं अंततः पाकिस्तान को जाएगी। अब आप क्या विचार रखते हैं हमें कमेंट्स करके बताइए और तमाम ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहें Saugandh TV। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।